Welcome students in the world of the words part 28 Part 27 के बाद आज मैं उपस्थित हूँ part number 28 जो world of the words का है idioms and phrases आज कुछ खास idiom और phrase के साथ मैं यहां उपस्थित हूँ अब तक हमने पिछले जो idiom phrases का सरसला जारी रखा उसे पढ़ा 247 तक हमारा word number है 248 अगली customer अगली customer उसे कहते हैं या वैसे व्यक्ति को कहते हैं जिसे कोई भी बात को समझाना काफी मुश्किन होता है अगर आप किसी व्यक्ति को कोई बात समझाते हैं वो नहीं समझे कई बार समझाते हैं नहीं समझे यानि उसे समझाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो उस व्यक्ति को कहते हैं अगली कस्टमर A person difficult to deal with that is called अगली कस्टमर example के तौर पर I couldn't convince him because he is an अगली कस्टमर मैं उसे नहीं समझा सका क्योंकि उसे समझाना बहुत ही मुश्किल था Tear down Tear down का मत्तब होता है पूर्ण रूप से बर्बाद कर देना Destroy completely पूर्ण विनाश कर देना पूर्ण रूप से बर्बाद कर देना Destroy completely is known as tear down Example The storm hatch torn down the complete villus आधी ने पूरे गाउं को पूर्ण रूप से बर्बाद कर दिया Tear का थाड़ फाम होता है Tot Tear tore torn जैसे बाद रे सारे फसल को परबाद कर दिया Flood tore down all the crops Kiss the ground Kiss the ground का मतलब होता है शहीद हो जाना या मर जाना खास कर ये शब्र या ये फ्रेज हम यूच करते हैं सानिकों के संदर्ब में जब यूद भूए बर लड़ते लड़ते वो मर जाते हैं या शहीद हो जाते हैं That is called To kiss the ground That is To be killed Example के तोर पर The soldier Kissed The ground In the battlefield You do The ground का मतलब होता है शहीद हो जाना या मर जाना To be killed हमारा फ्रेज नमबर है 251 Keep the ball rolling on Keep the ball rolling on का मतलब होता है किसी भी काम को जारी रखना To continue work जब किसी work को जारी रखा जाए That is called Keep the ball rolling Example The boss Ordered The workers To keep the ball rolling Boss ने करबचारियों को आदिश दिया कि वो अपने काम को जारी रखे The government Keep the ball rolling सरकार ने काम को जारी रखा Phrase number 252 Lead a woman to the altar दो-तिन सेशन पहले हमने अल्टार शब्त का मतलब डील किया था अल्टार का मतलब होता वेदी जब इंदू रिद्धर रश्मो रिवास ने कोई धार्मिक कर्ब कार्ड होता है जो वेदी बनाई जाती है फुजा करने के लिए उसे इंग्लिश में कहते हैं अल्टार ये धार्मिक प्रावजर के लिए हम बनाते हैं Lead a woman to the altar का मतलब होता है किसी औरत से शादी करना to marry a woman एक्जामपल के तौर पर He Laj Rani to the altar उसने वो Rani को शादी करने के लिए ले लिया या उसने Rani से शादी कर ली Rahul Laj Anju to the altar Rahul न Anju से शादी की last week इससे सबताद 253 Heave a sigh of relief It is not a habit It's a heave वैसे साई का मतलब होता है आहें भरना गहरी सांस लेना या आहें भरना साई Heave a sigh of relief का मतलब होता है राहत की सांस लेना जब किसी काम को करने के बाद आदी बहुत relaxed महसूस करता है हम करते हैं Heave a sigh of relief इसका हमारा अलग एक्सप्रेशन है सांस ले रहा है यानि कि to feel relaxed Phrase number 254 Lead someone by the nose Lead someone by the nose का मतलब होता है इसका है किसी पर पूर्ण नियंत्रण रखना पत्री के द्वारा किसी भी और पर पूर्ण नियंत्रण कायम करना बड़ा ही मुश्चिल है He could not lead his wife by the nose वो अपनी पत्री पर पूर्ण नियंत्रण नहीं रख सका The government could not lead the opposition by the nose सरकार इविपक्षी दल को पर पूर्ण नियंत्रण साफित नहीं कर सकी That is called Lead someone by the nose To control someone completely आज का हमारा आखरी फ्रेश है 255, Herculean task Herculean task हम उसे कहते हैं जो बहुत ही मुश्किल काम हो दुरलफ काम बहुत ही मुश्किल काम, बहुत ही टफ वर्क, बहुत ही दुरलफ काम A Herculean task A very difficult job Example To eradicate poverty from India is a Herculean task भार से गरीबी को पूर रूप से समाप करना एक बड़ा ही मुश्किल काम है To become an I.S. officer for any student Is a Herculean task किसी भी विद्यारती के लिए I.S. बनना एक बहुत ही मुश्किल काम है तो किसी भी दुरलब या मुश्किल काम के लिए हम Herculean task का यूच करते हैं जिसका सिरोनिम होता है A very difficult job Students आज part number 28 में हमने पढ़ा 28 से लेकर 255 phrases को अगले part में फिर मैं आगे जारी रखूगा इसके इसी सिलसले को और उमीद करता हूँ आप इससे लाब उठा रहे होंगे Thank you very much for being with me